अब जैसे इस वीडियो में हम बात करेंगे application of a Laplace. Application of Laplace में सबसे पहले हमारा फॉर्मूला आता है लाप्लास ऑफ डी की पावर फोर। इसे सबसे पहले हम ट्रिक देखेंगे कैसे हम इसे याद रख सकते हैं, इंटू वाई, ठीक। तो इसे याद रखने का तरीका क्या है, जो भी डी की पावर है, मैक्सिमम पावर है, यानी कि डी की पावर यहाँ पे क्या है फोर, वहाँ से हम पी की पावर स्टार्ट करेंगे तो इसे हम पी की पावर फोर लिख लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में पी की पावर थ्री, उसके बाद पी स्क्वायर, फिर पी, और उसके बाद पी रुकेंगे कहाँ पर, जहाँ पे पी की पावर जीरो यानी कि कांस्टेंट बन जाए। सपोज यहाँ पे पी की पावर जीरो क्या आ जाएगा वन। नेक्स्ट स्टेप क्या हो रहा, क्या होगा हमारा, जो सबसे पहला पी की पावर है उसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे लाप्लास ऑफ वाई की। नेक्स्ट स्टेप में वाई जीरो, फिर वाई डैश जीरो, फिर वाई डबल डैश जीरो, उसके बाद वाई ट्रिपल डैश जीरो। अब ये जाएगा कहाँ तक वो डिपेंड करेगा पी की पावर पर। जहाँ पे पी की पावर जीरो यानी कि कांस्टेंट बन जाएगी वहां पर हम रोक देंगे फॉर्मूले को। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, सबके बीच में हमें माइनस लगा देना है। तो सिंपल तरीका है याद रखने का। सिमिलरली लाप्लास ऑफ डी की पावर क्यूब वाई निकालना हो तो डी की मैक्सिमम पावर क्या है थ्री, यानी कि पी की पावर थ्री से स्टार्ट करेंगे। फिर नेक्स्ट हमारा क्या हो जाएगा पी स्क्वायर, उससे नेक्स्ट हमारा पी, पी की एक एक पावर घटती जा रही है, उसके बाद पी की पावर जीरो यानी कि हमारा वन एक कांस्टेंट आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, जो फर्स्ट है उसके साथ लाप्लास ऑफ वाई लिख देंगे, फिर वाई जीरो, फिर डिफरेंशिएशन बढ़ाते जाएंगे वाई डैश जीरो, फिर वाई डबल डैश जीरो। कहाँ तक जाएंगे वो पी की पावर पे डिपेंड करेगा। यहाँ पे पी की पावर वन हो गई, वहां तक डैश लगाते चले जाएंगे। यदि फाइव फोर होती तो पावर हमारा ट्रिपल डैश तक भी हमें जाना पड़ता। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, सब जगह माइनस साइन लगा देंगे बीच में, बस ये हमारा फॉर्मूला बन गया। Similarly Laplace of D square Y, उसे बनाने का तरीका, डी की मैक्सिमम पावर क्या है टू, यानी कि पी की भी मैक्सिमम पावर टू होगी। नेक्स्ट स्टेप में पी की पावर एक घट जाएगी, वन हो जाएगी। अब नेक्स्ट स्टेप में पी की पावर जीरो यानी कि वन। अब यहाँ पे हमारा फॉर्मूला रुक जाएगा। Next step Laplace of Y लिख देंगे फर्स्ट टर्म के साथ, उसके बाद वाई जीरो और डिफरेंशिएशन बढ़ाते जाएंगे Y dash zero. Next step बीच में माइनस लगा देंगे, तो ये हमारा फॉर्मूला बनकर आ गया। Similarly Laplace of D of Y हमारा क्या होगा, डी की मैक्सिमम वैल्यू पावर क्या है वन, तो पी की पावर वन से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद पी की पावर जीरो यानी कि वन हो जाएगा। अब फर्स्ट स्टेप में लाप्लास ऑफ वाई, फिर next y zero, y dash zero पर नहीं जाएंगे क्योंकि हमारी पी की पावर यहीं खत्म। तो इस तरीके से बड़ी से बड़े हम differential equation का लाप्लास फाइंड आउट कर सकते हैं। अब इससे रिगार्डिंग हम सबसे पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहले हमारा क्वेश्चन गिवन है D square plus one into Y equal to हमें क्या गिवन है टी। एक चीज हमें यहाँ पे ध्यान रखना है, सबसे पहले क्वेश्चन नोट कर लेते हैं। वाई जीरो हमें कंडीशन गिवन है वन और वाई डैश जीरो हमें क्या गिवन है माइनस टू। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात एक है कि हमारा हमेशा लाप्लास की प्रॉपर्टी क्या होती है, हमने फर्स्ट लाप्लास की वीडियो में देखा था, लाप्लास ऑफ एफ टी हमारा कन्वर्ट हो जाता है। लाप्लास बेसिकली करता क्या है, हमारा टी वाले फंक्शन को पी वाले फंक्शन में कन्वर्ट कर देता है। इसका क्या रिजल्ट है कि हमारा केवल लाप्लास वहीं अप्लाई होगा जहां हमारा T as a function of T होगा, उसके अलावा हम कहीं भी लाप्लास नहीं लगा सकते या डी स्क्वायर वाले में। अब सबसे पहले यहाँ पे वाई के अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारा ये क्या बन जाएगा D square Y plus y equal to हमारा टी आ गया। अब दोनों तरफ क्या ले लेंगे, लाप्लास ले लेंगे, इधर भी लाप्लास ले लिया, इधर भी लाप्लास ले लिया, तो ये क्या आ जाएगा Laplace of d square y plus Laplace of y equal to Laplace of t. अब टी वाले का तो लाप्लास हम निकालते हैं, लाप्लास ऑफ टी की पावर एन क्या होता है हमारा, gamma formula, gamma n plus one, यानी कि जो भी टी की पावर है उसमें वन ऐड कर दो गामा में, अपॉन पी की पावर में भी जो भी पावर है उसमें वन ऐड कर दो, यानी कि एन प्लस वन। तो इसका लाप्लास क्या हो जाएगा हमारा टी का, यहाँ पे टी की एन की जगह क्या है वन, तो gamma one plus one, n की जगह वन पुट कर देंगे अपॉन पी की पावर वन प्लस वन, यही आ जाएगा बाय द फॉर्मूला। और Laplace of d square y क्या होता है हमारा, p square Laplace of y, इसकी हमने ट्रिक देखी है अभी, आप एक बार रिवाइंड करके दोबारा देख सकते हैं यदि आपको समझना है। Minus p y zero minus y dash zero, हालांकि करते करते क्वेश्चन आपको खुद भी याद हो जाएगा प्रैक्टिस के साथ। प्लस लाप्लास हम वाई का तो निकालेंगे नहीं, केवल टी वाले का निकलता है, इक्वल टू हमारे लाप्लास ऑफ टी की वैल्यू क्या है, gamma two upon p square. अब गामा टू की वैल्यू क्या होती है ये देख लेते हैं। Gamma two basically gamma n plus one हमारा रिलेशन होता है फैक्टोरियल एन, ये हमने देखा था जब हमारा एन क्या हो, एक होल नंबर हो या इंटीजर में हो, तो हमारा ये फैक्टोरियल एन के बराबर हो जाता है, यानी कि ये भी यहाँ पे जो भी वैल्यू हो उससे एक कम फैक्टोरियल में आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा factorial gamma two equal to factorial one upon p square. तो सबसे पहले हमारा स्टेप क्या होगा, एक तो ये हमारा फैक्टोरियल वन बना लेंगे, उसके बाद जो लाप्लास ऑफ वाई वाली टर्म है उसे एक साथ ले लेंगे, और यहाँ पे वाई जीरो की वैल्यू क्या पुट कर देंगे वन, और वाई डैश जीरो की वैल्यू माइनस टू, तो ये सारी वैल्यू पुट कर लेंगे। सबसे पहले लाप्लास ऑफ वाई वाली टर्म एक साथ लेंगे, तो एक तो यहाँ पर आ रही है पी स्क्वायर, एक यहाँ आ रहा है वन, ये आ गया, माइनस वाई जीरो की वैल्यू क्या है वन, तो ये माइनस पी बन जाएगा, माइनस वाई डैश जीरो की वैल्यू क्या है माइनस टू, यानी कि प्लस का टू हो जाएगा। ये लाप्लास ऑफ वाई तो उधर जा चुका है, इक्वल टू फैक्टोरियल वन की वैल्यू वन होती है, वन अपॉन पी स्क्वायर। अब लाप्लास ऑफ वाई के अलावा जो भी टर्म है उस सबको हम आर एच एस की तरफ ले जाएंगे, तो ये हमारा क्या बन जाएगा वन अपॉन पी स्क्वायर, ये इधर जाके प्लस पी माइनस टू, ये आ गया। अब लाप्लास ऑफ वाई, अब ये हम नीचे की तरफ ले आएंगे, p square into p square plus one, right hand side में आ जाएगा लाप्लास ऑफ वाई के अलावा सब, p square plus one minus two upon p square plus one. अब एल जो है लाप्लास को इधर ले आएंगे तो ये क्या बन जाएगा लाप्लास इनवर्स, तो Laplace inverse one upon p square plus into आएगा, sorry p square plus one plus Laplace inverse of p upon p square plus one minus two upon p square plus one, ये आ जाएगा। अब सबसे पहले हम निकालेंगे इसका लाप्लास, हमें पता है Laplace inverse of p upon p square plus one क्या होता है, जब भी न्यूमिनेटर में हमारा पी से मल्टीप्लाई हो रही हो तो वो लाप्लास क्या हो जाता है कोस ए टी का, और ए की जगह क्या है हमारा वन, तो ये लाप्लास इनवर्स हो जाएगा कोस टी का। सिमिलरली टू को बाहर लेंगे, लाप्लास इनवर्स यहाँ लगाएंगे, तो Laplace inverse one upon p square plus one क्या हो जाएगा, क्योंकि हमारा न्यूमिनेटर में पी की वैल्यू नहीं आ रही है, यानी कि ये किसका होगा साइन ए टी का लाप्लास, और ए की वैल्यू क्या है वन, तो साइन टी का लाप्लास। अब मेन पॉइंट आता है कि हम इसका लाप्लास कैसे निकालेंगे। सबसे पहले हम ये लाप्लास निकलेगा बाय द डिवीजन प्रॉपर्टी। हमने डिवीजन प्रॉपर्टी यदि इससे रिगार्डिंग आपको डाउट है, division property of a Laplace inverse की एक सेपरेट वीडियो है, आप उसे जाकर देखें तो आपको डिटेल में समझ में आ जाएगा। हालांकि शॉर्ट में मैं समझाने की कोशिश यहाँ करूंगा, वरना नेसेसरी वीडियो ऑलरेडी बड़ी होती जा रही है। तो ये हमारा ये बनकर आएगा। तो इस स्टेप में क्या होता है, बेसिकली हो क्या रहा है यहाँ पर, वन अपॉन पी की पावर से डिवाइड हो रहा है, और जब भी वन अपॉन पी की पावर से डिवाइड होता है तो जितनी भी पी की पावर से डिवाइड होता है उतना उतनी बार हम उसका इंटीग्रेशन कर देते हैं, किसका, Laplace inverse of F P का। और Laplace inverse of F P क्या होगा, ये बेसिकली हमारा एफ पी होगा, इसका लाप्लास इनवर्स निकालेंगे। सबसे पहला स्टेप होगा हमारा, इसका लाप्लास इनवर्स क्या आया था हमारा, यहाँ पे भी निकाला था, ये आएगा हमारा साइन टी। इसका ये कितनी पी की पावर से डिवाइड हो रहा है, पी की पावर टू से, यानी कि इसका दो बार इंटीग्रेशन कर देंगे over the limit zero to T. सबसे पहले इसकी यदि हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे डी टी के रेस्पेक्ट में तो ये हमारा क्या आ जाएगा कोस टी, और लिमिट पुट करेंगे जीरो टू टी तो वैल्यू आ जाएगी हमारी कोस टी, टी की जगह टी पुट करेंगे तो टी आएगा, कोस जीरो की वैल्यू क्या होती है वन, तो ये वैल्यू आ जाएगी। अब ये आया Laplace inverse of one upon P into P square plus one. जब हमारा एक पी की पावर से मल्टीप्लाई हो रहा हो, पर मल्टीप्लाई कितना हो रहा है पी की पावर टू से, तो इस केस में हम क्या करेंगे, इसका एक और बार इंटीग्रेशन कर देंगे जीरो टू टी। तो जैसे हम इसका एक और बार इंटीग्रेशन करेंगे तो कोस टी का तो आ जाएगा साइन टी, और लिमिट क्या आ जाएगी जीरो टू टी, और वन का आ जाएगा टी, और लिमिट क्या आ जाएगी जीरो टू टी। तो साइन टी की लिमिट पुट करेंगे तो अपर लिमिट में साइन टी साइन टी रह जाएगा और साइन जीरो जीरो होता है। सिमिलरली टी में टी की पावर, टी में जैसी लिमिट टी पुट करेंगे तो टी रहेगा और जीरो पर जीरो। तो इसका हमारा लाप्लास इनवर्स ऑफ पी, वो sorry one upon P square into one upon P square plus one का लाप्लास इनवर्स क्या आ गया साइन टी माइनस टी। अब बेसिकली हम करेंगे क्या, एक तो ये वाली वैल्यू, एक ये वाली वैल्यू और एक ये वाली वैल्यू इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, हमें y की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। ये यही तो है Laplace inverse one upon P square into P square plus one की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी। Laplace inverse of P upon P square plus one cos t होता है और टू, टू की मल्टीप्लाई हो रही है Laplace inverse of P square plus one, तो ये हमारा क्या होता है साइन टी। ये सारी वैल्यू पुट करेंगे, हमारी y की वैल्यू आ जाएगी। ठीक, कहीं कुछ कुछ क्वेश्चनों में हमें क्या होता है गिवन होता है वाई जीरो या वाई डैश जीरो में से किसी एक की वैल्यू कांस्टेंट गिवन होती है, कांस्टेंट नहीं एक वेरिएबल मतलब के ए सी कुछ भी गिवन होगा और हमसे पूछेगा उसकी वैल्यू निकालो, तो नेक्स्ट वीडियो में हम वो क्वेश्चन देखेंगे उसे हम किस तरीके से टैकल करते हैं। अब इसी वीडियो में पहले एक बार ये कंडीशन चलो देख लेते हैं कि जहाँ पे वाई जीरो की वैल्यू वहाँ पे हमें वन गिवन थी, यहाँ भी वन गिवन है, वाई डैश जीरो की वैल्यू वहाँ पे माइनस टू गिवन थी, यहाँ पे क्या है के गिवन, और एक और यहाँ पे कंडीशन गिवन है y pi by two equal to क्या है हमारा वन, तो देन हमें पूछा गया है के की वैल्यू क्या होगी। ठीक, तो हमें सबसे पहले यहाँ पे के की वैल्यू फाइंड आउट करनी होगी। तरीका क्या होगा, सबसे पहले लाप्लास निकालने का तरीका सेम ही है, वाई से मल्टीप्लाई करेंगे अंदर, इसी वजह से मैं नोट डाउन करके नहीं दिखा रहा, सॉल्यूशन प्रोवाइड करा रहा हूँ। D square D square plus one, D square की मल्टीप्लाई करेंगे अंदर वाई के साथ तो हमारा डी स्क्वायर वाई हो जाएगा plus y equal to t आ जाएगा। दोनों तरफ हम लाप्लास ले लेंगे तो डी स्क्वायर वाई का लाप्लास क्या होता है, P square Laplace of y minus y P y zero minus y dash zero plus Laplace of y तो हम निकालेंगे नहीं, ये सेम क्वेश्चन है बस हमें कंडीशन अलग है। तो इसका सोल्यूशन आप देख सकते हैं पीछे वाले क्वेश्चन में भी। Laplace of y equal to Laplace of t. अब सिंपली हम यहाँ पर क्या करेंगे, लाप्लास जो हमारा वाई वाली वैल्यू है उसे एक साथ ले लेंगे और सबको राइट हैंड साइड की तरफ ले जाएंगे। तो हमारा जैसे ही हम right hand Laplace of y वाली इक्वेशन क्या बननी है, पी स्क्वायर प्लस वन, और सबको हम क्या ले गए राइट हैंड साइड की तरफ ले गए। अब पी स्क्वायर प्लस वन को भी राइट हैंड साइड की तरफ ले जाएंगे तो वो इस तरीके से बनकर आ जाएगा। अब एल को इधर की तरफ लाएंगे तो लाप्लास इनवर्स बनकर आ जाएगा। और Laplace inverse one upon P square into P square plus one की वैल्यू क्या आई थी हमारी, यहाँ पे हमने निकाला था, वैल्यू आई थी हमारी साइन टी माइनस टी, ये हमने अभी लास्ट क्वेश्चन में ही देखा है, सेम क्वेश्चन है। और P upon P square plus one का लाप्लास इनवर्स क्या आया था हमारा कोस टी, और one upon P square plus one का लाप्लास आया था साइन टी। तो ये सारी वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देंगे, ठीक। तो इसके बाद ये हमारी इक्वेशन बनकर आ जाएगी। यहाँ से हमें सिंपली करना क्या है, y pi by two equal to one, यानी कि टी की जगह पाई बाई टू, तो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी वन। तो वन इक्वल टू क्या आ जाएगा, sine pi by two one minus pi by two plus cos pi by two क्या हो जाएगा जीरो, प्लस के, यानी कि पाई बाई के की वैल्यू तो हमें निकालनी है, साइन पाई बाई टू क्या हो जाएगा हमारा वन। तो यहाँ से हमारी वन से वन कैंसिल हो जाएगा, तो के इक्वल टू क्या आ जाएगा सिंपली इधर जाकर पाई बाई टू। तो के की वैल्यू हमें निकालनी थी, के की वैल्यू क्या आ जाएगी पाई बाई टू। तो वाई का हमारा सोल्यूशन क्या हो जाएगा जो इंडिपेंडेंट ऑफ के होगा, sine t minus t plus cos t plus pi by two into sine t. ये हमारा सोल्यूशन लास्ट क्वेश्चन से अलग आया है। तो इसका मतलब क्या है, क्योंकि हमारी यहाँ पे कंडीशन भी बदल चुकी थी। वहाँ पे हमें वाई डैश जीरो की वैल्यू माइनस टू की वन थी और यहाँ पे वाई डैश जीरो की वैल्यू यदि के पुट कर देंगे तो पाई बाई टू की वन है, इस वजह से सोल्यूशन की भी वैल्यू हमारी चेंज हो गई। तो इस तरीके से जब भी कभी हमें कांस्टेंट गिवन होगा तो इस तरीके से हम उस क्वेश्चन को करेंगे। तो मैं यहाँ पर हमने एक तो फॉर्मूला को कैसे हम याद रख सकते हैं वो देखा इस वीडियो में। इसके बाद हमने देखा कि लाप्लास में जब हमें कंडीशन गिवन हो उसका लाप्लास कैसे निकालते हैं Ordinary differential equation का। उसके बाद हमने देखा कि हमारे यदि कोई भी एक कंडीशन कांस्टेंट गिवन है और मतलब कोई भी एक इक्वेशन वेरिएबल की फॉर्म में के की फॉर्म में गिवन है तो वहां से हम के की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे partial differential equation का लाप्लास हम किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं।